किसान साथियों, जैसे ही हमारी पशु बच्चा देती है, पशु का डिलीवरी होता है, डिलीवरी होने के दो से तीन दिनों के अंदर हमारे पशु के थनों में तीन सबसे बड़ी समस्या देखने को मिल रही है। सबसे पहले तो आपके पशु के थनों में सूजन की समस्या होती है और सूजन काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, छिमी थन हाथ में पकड़ा नहीं जाता है। और दूसरी सबसे बड़ी समस्या देखने को मिलती है कि थनों के अंदर गाढ़ की समस्या। और तीसरी, हमारे पशुओं का थन बिल्कुल टाइट हो जाता है, दूध नहीं निकाला जाता है। तो किसान साथियों, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। इस वीडियो में हम एक बहुत ही सस्ता और बहुत ही तगड़ा इलाज बताने वाले हैं, जिसकी मदद से आप अपने पशु का थन ठीक कर सकते हैं। और किसान साथियों, हमने सूजन का वीडियो पहले ही बना रखा है, जो कि बहुत ही अच्छा दवा है। उस पर कई भाइयों ने अच्छे अच्छे कमेंट भी किए थे कि सर बहुत ही बढ़िया से काम किया, बहुत ही अच्छा दवा है जो आपने बताया है, बहुत ही अच्छा दवा है। तो इस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिलेगा, तो आप वहाँ पर जाके देख सकते हैं। बाकी अगर गाढ़ की समस्या है, पशु का थन टाइट है, पूरा थन टाइट है, उसके लिए ये जो दवा है बिल्कुल रामबाण की तरह 101% कारगर साबित होता है। तो किसान साथियों, इस दवा को तैयार करने के लिए आपको मात्र एक चीज़ें लेनी है और वो ननुआ लेनी है, घेवड़ा लेना है। जी हाँ किसान साथियों, इसका नाम ननुआ है। वैसे बहुत से भाइयों ने कमेंट किया था कि सर आप आप चीज़ें बताते हैं उनका तो आप नाम कुछ और बताते हैं और हमारे यहाँ नाम कुछ और होता है, इसलिए हमें पता नहीं चल पाता है। तो इसी के लिए आज की इस वीडियो में हम लाइव दिखाने वाले हैं और बताने वाले हैं। बाकी आप इमेज के माध्यम से ये देख सकते हैं, ये है ननुआ, इसे हमारे देहाती भाषा में घोड़ा बोला जाता है। तो इसका आज मैं जो वीडियो बनाने वाला हूँ, जो दवा तैयार करूँगा, बिल्कुल आपको वीडियो में लाइव दिखा के तैयार करूँगा, कैसे लगाना है, कैसे बनाना है, पूरा डिटेल से बताएंगे। तो, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। और अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं, हमारे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो हमारे इस चैनल से जुड़ने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन घंटी जरूर दबा लीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं, बताते हैं कि किस तरीके से दवा को तैयार करना है, कैसे अपने पशु के ऊपर लगाना है।
तो साथियों देख सकते हैं ये ननुआ है जिसे हम देहाती भाषा में घोड़ा बोलते हैं। तो मात्र आपको ननुआ लेना है। ननुआ लेने के बाद आपको इसे आग में रख के पकाना है। साथियों इसे पानी में रख के बॉयल नहीं करना है। इसे आपके पास अगर कंडे की आग हो, लकड़ी की आग हो, किसी भी आग में आपको रख के अच्छे तरीके से भून लेना है। तो चलिए हम आपको भून के दिखाते हैं और फिर इसे कैसे दवा बनाना है, किस तरीके से किस टाइम में अपने पशु को लगाना है, आपको वीडियो में आगे बताएंगे। तो वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं हमने आवश्यकता के अनुसार ननुआ ले लिया है। आपको जितना आवश्यकता हो, जितने में आपके पशु का थन हो जाए उतना ही पकाए, ज़्यादा फालतू पकाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो आप देख सकते हैं हमने इसको कंडे के आग में पका रहे हैं। तो कंडा का आग काफ़ी बेस्ट होता है पकाने के लिए, तो आप भी कंडे के आग में ज़रूर पकाएं।
तो अभी ये बिल्कुल पक के रेडी हो गया है, देख सकते हैं। और इसे अच्छे तरीके से पकाना है, बिल्कुल इसका जो पानी होता है बिल्कुल पानी अच्छे तरीके से पक जाए, इसका जो पानी निकल जाए। तो अभी देख सकते हैं काफ़ी अच्छी तरीके से ये पक चुका है। अभी मैं आपको इसको मोड़ के दिखाता हूँ, अभी ये ज़्यादा गर्म है तो देख सकते हैं इस तरीके से हो जाए और इसमें से कुछ पानी गिरने लगेंगे। तो अभी हम थोड़ी देर के लिए ठंडा करने के लिए रख देते हैं, उसके बाद जो है ठंडा हो जाएगा, फिर हम वीडियो दिखाते हैं आपको।
तो दोस्तों देख सकते हैं बिल्कुल ठंडा हो गया है। तो अभी हम इसका पानी निकालते हैं, जो इसके अंदर पानी भरा हुआ है देख सकते हैं निकल रहा है। और यही पानी हमारे पशुओं के अडर को सूजन को, अडर में गांठ को और अडर में टाइटपन की समस्या को दूर करता है, बिल्कुल दवा के रूप में काम करता है। और किसान भाइयों, अगर आपके पशु में गांठ की समस्या ज़्यादा दिन से है, बच्चा देने के दो चार महीने बाद भी गांठ की समस्या है, नहीं जा रहा है, तो एक बार गांठ के लिए ट्रीटमेंट ज़रूर करवाएं, क्योंकि ये गांठ पे उतना ज़्यादा काम नहीं करता है जितना ज़्यादा सूजन और टाइटपन की समस्या को लेकर काम करता है। तो बहुत ही बढ़िया दवा है, बिल्कुल रामबाण की तरह काम करता है। और यही पानी अपने पशु के थन पे यूज करना है, लगाना है। और जब आप अपने पशु का मिल्किंग कर ले, यानी कि दूध निकाल लें, दूध निकालने के बाद अपने पशु के थनों पे लगाना है। और ये आप दो से तीन टाइम अपने पशु के अडर थन पे लगा सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा इस दवा को तैयार करना कितना आसान है और इस दवा को तैयार करने में आपको एक रुपये भी लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और ये दवा हमारे पशु के थनों पे हंड्रेड परसेंट काम करता है, बहुत ही अच्छे अच्छे इसका रिजल्ट देखने को हमें मिला है। तो दोस्तों मेरे किसान साथियों, उम्मीद करता हूँ ये जानकारी, ये फार्मूला आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा है तो हमारे इस चैनल से जुड़ने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन घंटी जरूर दबा ले। तो किसान साथियों, मेरे पशुपालक भाइयों, इसी के साथ हम इस वीडियो से अलविदा लेते हैं। नमस्कार।